नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज की हमारे इस वीडियो में। आप देख रहे हैं Tech word यूट्यूब Channel. मैं अतुल कुमार आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। यदि आप मेरी तरह एक वीडियो क्रिएटर हैं और आप भी यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करके पैसा कमाना चाहते हैं तो ये बात सही है, लेकिन ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसपे आपको एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटा का वॉच टाइम कंप्लीट करना होता है। तो लेकिन आज हम इस वीडियो में एक ऐसा प्लेटफॉर्म लेकर आएंगे जहां पर सिर्फ आपको वीडियो अपलोड करते ही आपका मोनेटाइजेशन इनेबल हो जाएगा और आपके वीडियो पर ऐड आएंगे और आप वहां से सीधे पैसे अर्न कर सकते हैं डॉलर में। तो यहां पर जी हां, इस वीडियो में यही बात करेंगे। तो चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में शो हो रहे बेल आइकन पर प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं कोई ऐसी वीडियो लाऊं उसका नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। तो सो जी हाँ, इस वीडियो में बात करेंगे तो उस जो वेबसाइट का नाम है dailymotion है वेबसाइट का नाम, और उसका प्ले स्टोर पर ऐप भी है dailymotion के नाम से। तो जी हाँ, वीडियो में आज हम अपना अकाउंट क्रिएट करके दिखाएंगे और आपको वहां पर सब कुछ फीचर्स के बारे में बात करेंगे डिटेल्स में। तो वीडियो थोड़ी लंबी होगी तो वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो बिना स्किप किए हुए देखिए, क्योंकि यहाँ पर एक भी स्टेप मिस हो जाता है तो आप वीडियो को नहीं समझ पाएंगे। सो इसलिए आपसे मेरी एक रिक्वेस्ट है तो आप वीडियो को पूरा देखिए और बिना स्किप किए हुए। तो आइए सीधे चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर और वहाँ पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ इसमें कितना पैसा आप अर्न कर सकते हैं और यहाँ पर क्या-क्या आपको फॉलो करना है नियम। लेकिन बट यहाँ पर जो आपको कोई भी कंडीशन नहीं है चार हज़ार घंटे और एक हज़ार सब्सक्राइबर का, सिर्फ आप वीडियो अपलोड कीजिए और वहाँ पर आपका मोनेटाइजेशन इनेबल रहेगा। सिर्फ आपको वीडियो अपलोड करना है अपना अकाउंट बनाकर। तो सो इस वीडियो में आपको बताएंगे अकाउंट कैसे क्रिएट करते हैं, तो सब कुछ आपको डिटेल्स में बात करेंगे। तो आइए चलते हैं सीधे अपने मोबाइल स्क्रीन पर।
सो फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर आ चुके हैं। तो यहाँ पर सीधे हम अपना ब्राउज़र ओपन करते हैं क्रोम। तो यहाँ पर अब आपको सर्च बार में टाइप करना होगा, यानी गूगल में dailymotion. तो यहाँ पर सिर्फ आपको dailymotion टाइप करना है और यहाँ पर dailymotion की ऑफिशियल वेबसाइट फर्स्ट में मिल जाएगी, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने dailymotion की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो लेकिन यहाँ पर कॉर्नर पर थ्री डॉट पे क्लिक करके आपको यहाँ पर इसको डेस्कटॉप मोड में ओपन करना है। तो जैसे ही आप डेस्कटॉप मोड में ओपन कर देंगे, सेम टू सेम यूट्यूब की तरह काम करेगा ये वेबसाइट। और इसकी एप्लीकेशन तो मैंने आपको बता दी है, प्ले स्टोर पर ऑलरेडी है। तो यहाँ पर देख सकते हैं जैसा कि यूट्यूब में ऑप्शन दे रहा था कॉर्नर पे लॉगिन करने का, तो यहाँ पर देख सकते हैं लॉगिन का ऑप्शन है और लाइब्रेरी और सर्च का ऑप्शन है, सब कुछ देख सकते हैं। और वीडियो की बात करते हैं तो यहाँ पर वीडियो भी यूट्यूब की तरह ही यहाँ पर देख सकते हैं, सब कुछ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ बात बात करते हैं अकाउंट इसमें कैसे क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पर हम स्क्रॉल करके नीचे चलते हैं।
तो स्क्रॉल करके आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखेगा बिकम ए पार्टनर, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शन बिकम ए पार्टनर, तो इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन आ जाएगा सब कुछ डिटेल्स फिल करने का। सो यहाँ पर देख सकते हैं वेबसाइट ओपन होने के बाद अब आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा गेट स्टार्ट। तो यहाँ पर हम पेज को थोड़ा जूम कर लेते हैं और यहाँ पर ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा गेट स्टार्ट, तो आपको इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक अपना ईमेल आईडी लिखना है। तो यहाँ पर हम अपना ईमेल आईडी पहले इंटर कर लेते हैं और उसके बाद आपको यहाँ पर एक पासवर्ड इंटर करना पड़ेगा और उसके बाद आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ के लिए आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है मंथ और उसके बाद ईयर और उसके बाद यहाँ पर कैप्चा आपको रिबूट करना है। उसके बाद साइन अप पे आपको क्लिक कर देना है तो आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। तो यहाँ पर हम फटाफट फिल कर लेते हैं। सो यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर अपना पासवर्ड टाइप कर दिया हूँ। तो यहाँ पर अब आपको यहाँ पर पासवर्ड लगाना कैसे है, आपको मिनिमम आठ अक्षर का होना चाहिए और यहाँ पर एक कैपिटल लेटर और एक लोअर लेटर और यहाँ पर एक स्मॉल कैरेक्टर होना चाहिए, जैसे at the rate hash star जो भी लगाना चाहते हैं आप लगा सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ इंटर करना है। तो यहाँ पर हम अपना डेट ऑफ बर्थ इंटर कर देते हैं। अब उसके बाद आपको यहाँ से ईयर सेलेक्ट करना है। तो यहाँ से हम अपना ईयर सेलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ से आपको कैप्चर रिमोट पे आपको क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर साइन अप पे, तो यहाँ पर हमारा कैप्चर रिमोट हो चुका है। तो आपको अब साइन अप पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर पूछेगा accept your terms and condition, तो यहाँ पर आपको एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है। यदि आप पढ़ना चाहते हैं तो आप पढ़ सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर एक्सेप्ट पे क्लिक कर दीजिए। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे, ईमेल आईडी पे एक ओटीपी गया होगा, आपको वही ओटीपी यहाँ पर इंटर करना पड़ेगा। तो हम वेट कर लेते हैं ओटीपी आने तक। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा ओटीपी आ चुका है, तो हम इसे इंटर कर लेते हैं।
सो यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा, तो आपको यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आना है। तो चाहे तो आप इसे पढ़ सकते हैं ध्यान से बिना स्किप किए हुए, तो लेकिन मुझे यहाँ पर पढ़ना है नहीं, तो यहाँ पर मैं स्क्रॉल करके नीचे आता हूँ। तो यहाँ पर ऑप्शन दिखेगा आपको एक्सेप्ट थीम्स, तो आपको यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर जो लास्ट अपडेट है तो आपके सामने दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर अब हम इसे नेक्स्ट करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ पर अब आपको क्या करना है, अब इसके बाद यहाँ पर पहले आपको यहाँ पर देखिए बैनर आर्ट और यानी कि यहाँ पर पहले आपको नाम लिख लेना है। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, उसके बाद मैं खुद अपना पहले फिल कर लूँगा, तब उसके बाद सब कुछ ओके करूँगा। तो लेकिन यहाँ पर जो पहले आपका बैनर आर्ट का साइज बता रहा है और चैनल का लोगो, तो इसको आपको इमेज क्रिएट करके रखना है, तभी आपका बिना इमेज अपलोड किए नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए मैं यहाँ पर वीडियो को स्किप करके सब कुछ अपना फिल कर लेता हूँ और इमेज भी अपलोड कर लेता हूँ।
सो फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं हमने अपना जो चैनल आर्ट है और यहाँ पर जो चैनल लोगो है सब कुछ अपलोड कर लिया है। और यहाँ पर जो भी हमें डिटेल्स फिलअप करना है तो सब कुछ यहाँ पर फिलअप करके, तो अब आपको यहाँ पर नीचे सेव का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, तो आपको यहाँ पर सेव कर देना है। तो सेव करने के बाद आपके सामने न्यू पेज ओपन होगा और यहाँ पर आपका चैनल कैसा दिखाई देगा तो आप देख सकते हैं आपका चैनल ऐसा ही सेम टू सेम दिखाई देगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं, यदि और भी एडिटिंग करना चाहते हैं तो आप फिर से एडिट कर सकते हैं। तो सो इस वीडियो में इतना ही। तो इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया कि कैसे आप dailymotion पर अपना चैनल क्रिएट कर सकते हैं। तो सो इस वीडियो में इतना ही।
सो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो से संबंधित कोई समस्या है तो आप नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक और वीडियो लेकर के।